स्टूडेंट्स, जय माँ सरस्वती। सो स्टूडेंट, हमारी एक्सरसाइज 7.4 स्टार्ट हो रही थी, जिसमें से फर्स्ट, सेकंड, थर्ड क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके हैं। सो आज है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर्थ। ओके, तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या है। देखो यहाँ पे क्या है, look at the figure and write greater than और less than equal to between the given pair of fractions. तो यहाँ पे क्या है, कुछ फिगर दिए हैं, नीचे हमें क्या करना है, पुट करना है। किसी ने पहले से यहाँ पे पुट कर रखे हैं, लेकिन हम समझते हुए आगे चलेंगे, ठीक है। आप चाहें तो हम इनको पहले लिख सकते हैं, ठीक है, पहले इनको लिख लेते हैं अलग से, ठीक है। तो हमारे फर्स्ट में दे रखा है ए वाला पेयर दे रखा है, देखिए क्या वन बाय सिक्स बॉक्स है बीच में, हमें यहाँ पे पुट करना पड़ेगा वन बाय थ्री। बी क्या है हमारे पास, देखिए थ्री बाय फोर, बीच में बॉक्स हमें गिवन है और इधर पे दे रखा है टू बाय सिक्स। ऐसे ही हमारे पास क्या है, सी क्या गिवन है हमें टू बाय थ्री, बीच में बॉक्स और इधर टू बाय फोर। डी हमें ऐसे ही गिवन है क्या, सिक्स बाय सिक्स। आप चाहे ना अपने उस पर ना सिक्स बाय सिक्स और ये इसके बीच में बॉक्स है, आप लोग चाहे ना तो इनको क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ई तो आएगा नहीं तो ई यहाँ लिखते हैं। आप चाहें तो इसमें फिगर आप अपनी नोटबुक में बना सकते हैं, ठीक है, तो आसान रहेगा थोड़ा। तो ये हमें गिवन है, ठीक है। अब इसको रखते हैं नीचे और स्टार्ट करते हैं। तो देखो फर्स्ट वाला हमें ए कह रहा है one by six is equal to, तो यहाँ पे क्या बॉक्स में क्या करेगी, वन बाय थ्री आ जाए। अब देखिए फर्स्ट में हमें दे रखा है वन बाई सिक्स और यहाँ है वन बाई थ्री। अगर हम देखें तो यहाँ पे सिक्स वाला पेयर कौन सा है हमारा, ये वाला है ना, ठीक है। अब देखो वन बाई सिक्स बड़ा होगा या वन बाई थ्री बड़ा होगा, ये हमें फाइंड करना है। Six by six, one by six यहाँ है, थ्री बाई सिक्स यहाँ है, ठीक है। तो अभी हमें क्या देखना है, देखिए इसमें हमारे पास एक चीज़ होती है, वन बाई सिक्स यहाँ है, थ्री बाई सिक्स यहाँ है। आप बोलो कि अच्छा ये थ्री बाई सिक्स, अच्छा वन बाई थ्री यहाँ, वन बाई सिक्स यहाँ है, वन बाई थ्री यहाँ है। अगर हम इनको देखें यहाँ पे तो क्या है, वन बाई थ्री इधर आ रहा है ना। देखिए अगर इस, इसको ना, इसको ना भी देखें ना, इस फिगर को, हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, जब भी हमें डिनोमिनेटर क्या दिए हो, डिफरेंट दिए हो, तो हमें सीधे अपोजिट रूल यूज़ करना है। कौन सा रूल, अपोजिट रूल, मतलब जो हमारा डिनोमिनेटर में छोटा होगा ना, बड़े जो हमारे ग्रेटर देन का साइन है उसकी ओर हो जाएगा। ऐसा क्यों, देखिए वन बाई थ्री इधर है, इस वाले फिगर के, फिगर के उसके देखें तो वन बाई थ्री कहाँ है, यहाँ है, वन बाई सिक्स यहाँ है, ऐसे ही कंप्लीट हो जा रहा है। अब लेकिन अगर हम अपोजिट रूल का यूज़ करते हैं ना, बिना फिगर को देखे हम इसे कर सकते हैं। देखिए क्या ये हमने कर लिया। अब देखिए इसको देखते हैं, देखो यहाँ पे क्या है, थ्री बाई फोर और टू बाई सिक्स हमें गिवन है, ठीक है।
सबसे पहले क्या देखना है हमको? हमको अगर फिगर में देख के करना है तो फिगर से कर सकते हैं। देखो देखो हमें क्या दे रखा है सबसे पहले three by four three by four कहाँ होगा? इसमें होगा कहीं। ये रहा थ्री बाई फोर यहाँ रहा। और क्या दे रखा है? Two by six two by six कहाँ है देखिए? थ्री बाई फोर यहाँ है टू बाई सिक्स यहाँ है। ऑलरेडी यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि इधर वाला बड़ा होगा, इधर वाला इस ओर छोटे होते हैं, इस ओर बड़े होते हैं, हमको पहले से ही पता है, वो तो नंबर लाइन में हमने सीखा था। तो थ्री बाई सिक्स तो इधर three by four three by four का है, three by four, three by four, three by four यहाँ है, three by two by six का है, यहाँ है। तो हमें वैसे ही पता चल रहा है कि कौन सा बड़ा होगा, थ्री बाई फोर बड़ा होगा। साइन पुट कर लो, यहाँ भी कर रखा होगा, येस कर रखा है। अब देखो नेक्स्ट में क्या है, टू बाई थ्री। अब हमें अभी फिगर से ही करते चलो, ठीक है। टू बाई थ्री यहाँ है, two by four, two by four कहाँ है, टू बाई फोर यहाँ है, टू बाई थ्री उससे थोड़ा आगे है, तो ऑब्वियसली कौन सा ये बड़ा बड़ा हो गया। अब देखिए इसको देखिए six by six, six by six का है यहाँ है और थ्री बाई थ्री का है यहाँ है, तो दोनों क्या है इक्वल लेंथ में है ना, तो इनके बीच में तो इक्वल आ जाएगा, ठीक है। फाइव बाई सिक्स और five by five, five by six कहाँ है, फाइव बाई सिक्स ये है, फाइव बाई फाइव यहाँ है, तो कहाँ आ जाएगा हमारा इस ओर आ जाएगा, ठीक है। ये तो बात हो गई हमारे जो हमने फिगर में देखा उसकी वजह, उसकी तरह से हमने इसे किया। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसके बाद देखो क्या है। अच्छा इसमें एक पार्ट और है, make five more such problems and solve them with your friends. तो आपको क्या करना है, इसी से फाइव और आ, क्या करना है, क्वेश्चंस बनाना है अपने लिए और उनको सॉल्व भी करना है, ठीक है। या आप अपने फ्रेंड के साथ कर सकते हैं, आप चाहे अकेले भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फाइव पे देखिए, देखिए how quickly can you do this fill. तो यहाँ पे क्या करना है, हमें साइन फिल करना है इस पर, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हमें जो जो गिवन है ना हम वो लिख लेते हैं, because पहले मैं तो यहाँ तो साइन आपके पहले से कर रखे हैं, हम सीखेंगे इसे खुद से, ठीक है। तो क्या है वन बाई टू, बीच में बॉक्स है हमारा, इधर है वन बाई फाइव, ऐसी बी क्या दे रखा है हमको टू बाई फोर, और यहाँ बीच में बॉक्स आ गया और इधर पे आ गया थ्री बाई सिक्स आ गया, ठीक है। और इधर सी डी तक कर लेते हैं थ्री बाई फाइव, और इधर पे ऐसे बॉक्स है टू बाई थ्री और आ, हाँ डी देख लो, इसके बाद डी तक कर लेते हैं, उसके बाद क्या आप खुद से करेंगे, ठीक है। या चलो फिर मैं आपको बुक में ही समझा दूंगी उनको। टू बाई एट ये हमें गिवन है, इस पर हमने greater than less than equal to का साइन पुट करना है, ठीक है। फर्स्ट पे ध्यान देते हैं, मैंने आपको अभी अभी एक बताया था opposite side rule, opposite side में लगेगा, मतलब अगर हमें डिनोमिनेटर में नंबर जो है अलग अलग दिखाई दे रहे हैं और उनके न्यूमिनेटर भी हमारे क्या हैं, न्यूमिनेटर सेम है और डिनोमिनेटर अलग अलग है, और क्या क्या हमें उसमें क्या दिख रहा है कि जो नीचे नंबर है उसमें क्या है, एक बड़ा है एक छोटा है, तो हम क्या करेंगे जो साइन है हमेशा छोटे वाले की ओर आ जाएगा। अब आपको लगना चाहिए था कि ग्रेटर देन का साइन आना है ना, तो किसकी ओर आएगा, हमेशा बड़े की ओर, लेकिन जब ये डिनोमिनेटर में होंगे तो इसका ठीक अपोजिट होता है, ओके। ऐसी अगर हम इस पे देखें अब देखिए यहाँ पे एक ट्विस्ट है, देखिए क्या ट्विस्ट है, यहाँ पे क्या है टू अपॉन फोर है और यहाँ पे है थ्री बाय सिक्स। अगर हम देखें ये टू की टेबल पे दोनों आते हैं आते हैं ना तो कट कर लेते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा टू वन जा टू और यहाँ पे हो जाएगा टू टू जा फोर तो क्या आ रहा है वन बाई टू आ रहा है, ओके। अब इधर भी देखो ये क्या है, दोनों थ्री की टेबल में आते हैं, यहाँ पे क्या हो रहा है थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो ये भी क्या हो रहा है वन बाई टू और वन बाई टू हमारे आ रहे हैं। तो इसमें आप देखो यहाँ भी वन बाई टू है, यहाँ भी वन बाई टू, तो बीच में हमारा जो साइन होगा वो क्या होगा इक्वल का, ठीक है। तो इस तरह से करेंगे। अब देखिए अब आता है हमारे पास क्वेश्चन नंबर हमारा सी। तो मैम चलो ये दोनों हम समझ गए, ये अब नेक्स्ट हमारा डिफरेंट टाइप है, इसे कैसे करेंगे। इसमें तो डिनोमिनेटर भी अलग है और न्यूमिनेटर भी अलग है। सिंपल है, हमें क्या करना होता है, न्यूमिने डिनोमिनेटर को सेम कर देना है, डिनोमिनेटर को सेम कर देना है किसी मतलब उसमें क्या कुछ ऐसा या तो हम मल्टीप्लाई करेंगे या डिवाइड करेंगे कि हमारे जो डिनोमिनेटर है वो सेम हो जाए। मैं मल्टीप्लाई ज़्यादा यूज़ करती हूँ तो यहाँ पे भी मल्टीप्लाई से आपको बताती हूँ। देखिए अगर हम थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करें क्या आ जाएगा फिफ्टीन, और फाइव को कर दे थ्री से तो क्या आ जाएगा फिफ्टीन, यानी क्या होगा, अब नी सिर्फ डिनोमिनेटर नहीं करना है, न्यूमिनेटर में भी चलना है। फिर देखो अगर थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करें और वैसे ही फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करें, अब यहाँ पे बॉक्स रह गया, टू को फाइव से मल्टीप्लाई करें और थ्री को भी फाइव से मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है, ऊपर नीचे दोनों जगह होगा, ठीक है। तो थ्री थ्री जा क्या हो जाएगा नाइन हो जाएगा, अपॉन क्या आ जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन आ जाएगा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा देखिए टू फाइव जा टेन आ जाएगा, और नीचे क्या आ जाएगा सॉरी हाँ टू फाइव, हाँ टू फाइव जा टेन आ गया ना हमारा, यस टू फाइव जा टेन आ गया, और थ्री फाइव जा क्या आ जाएगा यहाँ पे हमारा फिफ्टीन आ गया। बड़ा कौन सा लग रहा है, न्यू हमारा डिनोमिनेटर सेम है, न्यूमिनेटर की ओर देख के हम काम करेंगे तो कौन सा आ गया, ये वाला हमारा बड़ा हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको फाइंड करेंगे। देखिए जैसे कि ये वाला है, इसको कैसे करेंगे, अगर हम इसको क्या करते हैं डिवाइड कर दें, क्या हो जाएगा वन बाय फोर हो जाएगा, टू बाई एट है ना, टू वन जा टू, टू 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 फोर जा एट होता है हमारा, ये आ गया। तो देखो डिनोमिनेटर सेम है, न्यूमिनेटर में अलग अलग है, तो न्यूमिनेटर के लिए वही रूल, जो बड़ा है वो बड़ा है, लेकिन जो हमारा अगर डिनोमिनेटर अलग होता है ना तो जो छोटा है उसकी ओर साइन होता है, तो it means कौन सा बड़ा है हमारा थ्री बाय फोर। तो इस तरह से हम इसको फाइंड करते हैं। सो स्टूडेंट जो बाकी के क्वेश्चन है जैसे कि ई वाले को देखिए आप, Three by five six by five हमें यहाँ पे गिवन है। साइन हमारा किसकी ओर है? सिक्स बाई फाइव की ओर होगा because denominator same है, न्यूमिनेटर अलग है, बड़े वाले न्यूमिनेटर की ओर साइन होगा, ठीक है। सेम एच एफ में है, देखो क्या करके है, seven by nine, three by nine, बड़ा कौन सा है सेवन बाई नाइन, तो इसकी ओर हमारा मार्क हो गया, ठीक है। तो इसके जो बाकी के क्वेश्चन है जी एच आई जे के, इनको आप सॉल्व करेंगे, ओके। सो स्टूडेंट जो question number six seven eight nine ten इसको हम कल कंप्लीट करेंगे और उसके बाद सीखेंगे addition and subtraction of fraction. बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम कल देखेंगे, ओके। Thank you guys.